Very good morning and a very very warm welcome back. आप सभी का स्वागत है मित्रों एक बार फिर से दैनिक current affairs the Hindu analysis के 7 फरवरी की क्लास के अंतर्गत। दोस्तों आज the Hindu के शीर्षक पे आपको दिखने वाला है अनुच्छेद 44 को ग्राउंड पे उतारने की तैयारी। हाँ दोस्तों, उत्तराखंड राज्य की विधानसभा के ऊपर यूनिफॉर्म सिविल कोड या फिर समान नागरिक संहिता से रिलेटेड जो है एक विधेयक लाया गया है असेंबली के अंतर्गत। और यहां पे जो अन्य अन्य कम्युनिटीज है, समुदाय हैं, उनके पर्सनल लॉज और व्यक्तिगत कानून अलग होते हैं। उन सभी को एक फ्रंट फुटिंग पे, एक सेम इक्वल लेवल पे लाने के लिए अनुच्छेद 44 भारत के जो नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत बेहद ही महत्वपूर्ण है। उसके अनुरूप बेसिकली राज्य सरकार ने कमेटी का गठन किया था। उस कमेटी ने पिछले ही माह राज्य सरकार को अपनी अनुशंसा, अपनी सिफारिशों की रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी थी और उसी रिपोर्ट के अनुसार यह बिल, यह ड्राफ्ट, यह विधेयक उत्तराखंड की विधानसभा के समक्ष आया हुआ है। और यहां पे जैसे लिव इन रिलेशनशिप जैसे हुई या डाइवोर्स जैसे महत्वपूर्ण मामले हुए, उन तमाम चीजों को बेसिकली कवर किया जाएगा जो आज से पहले कहीं न कहीं उसके अंदर कुछ ग्रे एरियाज या फिर उसमें कुछ पॉइंट्स, बिंदु जो है वो रह गए थे। और यह बेसिकली आपके पास में अन्य अन्य समुदायों को बेसिकली एक ही समान सिविल लॉ या फिर आपके पास में पर्सनल लॉज के अंतर्गत जो है पिरोने की कोशिश की जा रही है। याद रखने लायक बिंदु यह, ध्यातव्य यह है कि जो शेड्यूल्ड ट्राइब है उनको बेसिकली जो है इसके यूसीसी के एम्बिट से बाहर रखा गया है। मतलब जो भी जनजातियां हैं, अनुसूचित जनजातियां हैं, उनके ऊपर यूसीसी या समान नागरिक संहिता लागू नहीं होने वाली है। अब आदमी और औरत, इन दोनों का, मैन और वीमेन दोनों को बेसिकली इक्वल राइट्स रहने वाला, चाहे डाइवोर्स के अंतर्गत हो, और इवन बेसिकली जो हलाला और इद्दत जैसे बेसिकली अनकॉन्स्टिट्यूशनल और थोड़े से बेसिकली इनइक्वालिटी, असमानता को बेसिकली प्रेरित करने वाले तरीके थे, उन तरीकों पे भी इजहाद पाया जाने वाला है। ठीक है, ये बहुत ही क्लियर है दोस्तों आपके पास में। ठीक है, सो ऑपोजिशन कह रहा है कि सर आपने बेसिकली जो लॉजिक है यूसीसी का वो फेल कर दिया है, यह नहीं होना चाहिए था, कई सारी बात की गई है। पर जो सीएम साहब है उत्तराखंड के, वो कह रहे हैं आपके पास में कि नहीं सर, हम यूसीसी लेके आएंगे, हर समुदाय के लिए महिलाओं की शादी की उम्र 18 से बढ़ा के 21 कर दी जाएगी, विवाह कहीं भी हो रहा है तो पंजीकरण अनिवार्य है, विवाह नहीं भी है अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं तो भी आपको बेसिकली जो है अपने माता पिता को सूचित करना होगा और इस फैसले के बारे में भी जो है आपको एक जानकारी जो है प्रॉपर होनी चाहिए। और मुस्लिम वर्ग में होने वाले हलाल और इद्दत की प्रथा पे बेसिकली रोक लगाए, क्योंकि वो असमानता को प्रेरित करती है और महिलाओं को बेसिकली जो है कहीं ना कहीं बैकड्रॉप पे या हानि पे रखती है। और बहुविवाह जो कहा जाता है, पॉलीगैमी कहा जाता है, उसको बंद कर दिया जाएगा। मतलब एक व्यक्ति चाहे वो किसी भी वर्ग का है, अब वो एक महिला से ही शादी कर पाएगी, एक महिला एक व्यक्ति से ही शादी कर पाएगी, एक से ज्यादा दो बेसिकली जो है बहुविवाह नहीं हो पाएंगे, आप चाहे किसी भी समुदाय से बिलोंग क्यों ना कर रहे हैं। पत्नी और पत्नी, पति पत्नी को तलाक को लेकर के समान हक होगा। अभी तक बेसिकली ये देखा गया था कि जो लॉज थे ना बेसिकली वह जेंडर न्यूट्रल नहीं थे, मतलब उनमें बेसिकली लैंगिक समानता नहीं देखने को मिलती थी, महिलाओं को कई जगह पे बेसिकली विशेष हक दे दिए जाते थे और उसके ऊपर कानून भी जो है वो बेसिकली चुप रहता था। और ये सबको पता है, कोर्ट में जज को पता है, वकीलों को पता है, महिला को भी पता है, है ना, चाहे डोमेस्टिक वायलेंस का मामला हो, चाहे आपके पास में डॉरी वाले मामले हो और भी कई उत्पीड़न के मामले हो। पर सर तलाक को लेकर के जो मामले हैं अब उसमें ऐसा नहीं होगा। समान नागरिक संहिता के अंतर्गत पति पत्नी दोनों को समान हक होने वाला है। इसी के अलावा जनसंख्या नियंत्रण, भारत जो है विश्व की प्रथम आबादी बन चुका है, 140 करोड़ से ज्यादा आबादी हो चुकी है मित्रों भारत की। जनसंख्या नियंत्रण को भी लेकर के हमें एक महत्वपूर्ण कानून ईजाद करना था और जनसंख्या नियंत्रण की भी महत्वपूर्ण, जैसे फैमिली प्लानिंग हो आपके पास में या फिर अन्य अन्य जो इसके ऊपर नियमावली हो सकती है, उसको भी समान नागरिकता संहिता के प्रावधानों के अंतर्गत रखा जाएगा। अभी एग्जाम्पल के लिए देख सकते हैं, जैसे हमारा हिंदुइज्म है, हमारा इस्लाम है, हमारा क्रिश्चियनिटी, पारसी और जेविस लॉज है आपके पास में, यह अलग अलग लॉज अलग अलग कानूनों के अनुसार बेसिकली जो है कोडिफाइड है, इनके जो भी नियम है, ठीक है ना। तो आप ये देखेंगे कि सर हिंदू धर्म के अंदर जो महिलाएं हैं उनको तो बेसिकली जो है प्रॉपर्टी को लेकर के समान अधिकार है, पर आप अगर मुस्लिम वर्ग में जाकर के देखेंगे तो यहां पे देखने को मिल रहा है कि जो मुस्लिम विमेन्स हैं आपके पास में, उनको अपने जो पिताजी की जो प्रॉपर्टी है उनमें से एक चौथाई या एक बटा आठवां भाग ही मिलता है। और वो भी किस पे डिपेंड करता है कि सर कितने बेसिकली जो है परिवार में बच्चे हैं जो प्रॉपर्टी इनहेरिट करने वाले, उसके अनुसार एक बाई चार या फिर एक बाई आठ बेसिकली उनको दिया जाएगा। सो, अब हम बात करें क्रिश्चियनिटी, पारसीज या जेविस लॉज की, बेसिकली इंडियन सक्सेशन एक्ट 1955 के 1925 के अंतर्गत बेसिकली जो है यहाँ पे कोडिफिकेशन हुआ था इनका, आजादी के पश्चात, आजादी के पूर्व बेसिकली जो है कानून आज भी बेसिकली सक्सेशन के उत्तराधिकार के प्रॉपर्टी सक्सेशन के चल रहे हैं। और यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि यहाँ पे महिला को पहले से ही एक प्री डिटरमाइंड शेयर दे दिया जाता है। पिताजी की संपत्ति 100 करोड़ रुपए, बेटी को बोल दिया कि इसको 10 लाख रुपए मिलेगा तो 10 लाख ही मिलेगा। अब 100 करोड़ का आधा 50 करोड़ होता है, पर नहीं मिलेगा उसको। सो यहां पे कितने चिल्ड्रन से, कितने रिलेटिव से, उसके आधार पे पहले ही महिलाओं के लिए जो इनहेरिटेंस सक्सेशन है वो तय कर दिया जाएगा और उससे ज्यादा महिला अधिकार रखती भी नहीं थी। यहां पे ये सारी चीजें प्री डिटरमाइंड होती थी। सो अब क्या होगा, अब चाहे आप किसी भी वर्ग से हो, सबको समान बेसिकली डाइवोर्स, समान मैरिज राइट्स, समान सक्सेशन उत्तराधिकार से रिलेटेड तमाम राइट जो है इक्वल मिलने वाले हैं। मतलब जो यहाँ पे भारत के अंदर ही बेसिकली पहले क्या हो रहा था आपके पास में, अलग वर्गों को बेसिकली अलग अलग तराजू में देखा जा रहा था, और अब यूसीसी क्या करने वाला है, सभी वर्गों को सेम तराजू में रखने वाला है। कौन सा यहाँ पे आर्टिकल काम में आएगा संविधान का, चौवालीसवां। कौन से पार्ट में आता है, संविधान के भाग चार में। क्या कहा जाता है, directive principles of the state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। क्या यह कोर्ट में एनफोर्सेबल है? जैसे फंडामेंटल राइट को लेकर के आप आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट में, आर्टिकल 226 में हाई कोर्ट में जा सकते हैं, क्या ठीक उसी प्रकार इनको जो है कोर्ट में जाकर के एनफोर्स कर सकते हैं? नहीं कर सकते सर, ठीक है ना। यहां पे सही समय आने पे, जब समाज को सही लगे, जब सरकार को सही लगे, तब इन नीतियों का निर्माण किया जा सकता है और कानूनी प्रक्रिया का पालन करना होगा उसके अंतर्गत भी। इसके अलावा बेसिकली हम इन छह पॉइंटर्स पे बेसिकली बात करने वाले हैं और यह पॉइंटर्स आपके प्रारंभिक परीक्षा के लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण है जितने की मुख्य और साक्षात्कार के लिए होने वाले हैं। इस क्लास का सारांश जो है आप जगदीश जांगिड़ सर पीडब्ल्यू इस टेलीग्राम हैंडल से जाकर के प्राप्त कर पाएंगे मित्रों। तो सबसे पहला जो शीर्षक है आपके समक्ष वो है जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड, यहां पे पॉलिसीज से रिलेटेड बात की जा रही है। पॉलिसीज यहाँ पे देखो, अभी अपने पास में लोकसभा की बात करें तो लोकसभा में बेसिकली जो है, क्योंकि यूनियन टेरिटरी है आपके पास में जम्मू कश्मीर, तो जम्मू कश्मीर में स्थानीय निकायों पर कानून संशोधन विधेयक जो है 2024 लाया गया और इस पे बेसिकली जो है बिल आया है आपके पास में, है ना, Lok Sabha note to bill for OBC quota in the local bodies in Jammu Kashmir. तो स्थानीय निकाय जो भी है आपके पास में, जैसे म्युनिसिपैलिटीज हो गया आपके पास, पंचायती राज हो गया, जो स्थानीय निकाय उसमें ओबीसी को कोटा दिया जाएगा, अन्य पिछड़ा वर्ग है उसको आरक्षण दिया जाएगा जम्मू कश्मीर के स्थानीय निकाय के अंतर्गत, ठीक है। अभी वहां पे इलेक्शन करवाने सुप्रीम कोर्ट ने एग्जैक्टली बोल दिया, आर्टिकल तीन सौ सत्तर छह हटाया, आपने सही से किया, कोई दिक्कत नहीं है, बट याद रखना सितंबर 2024 तक वहां पे इलेक्शन करवाने, तो इलेक्शन करवाने से पहले क्या करना होगा आपको, वहां पे सारे के सारे जो भी आपके पास में जनता की डिमांड्स उन्हें पूरा करना होगा और वही बेसिकली यहां पे करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। अब याद रखना है कि इस विधेयक की मुख्य विशेषताओं के कुछ बिंदु आप लिख सकते हैं, जैसे यहां पे केंद्र शासित प्रदेश है हमारा जम्मू एंड कश्मीर, उसके स्थानीय निकायों में जो है कानूनों की बेसिकली एक स्थिरता बनाए रखनी है और उस स्थिरता को बनाए रखने के लिए हमारे संविधान में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद है, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डी, टू फोर्टी थ्री डी और टू फोर्टी थ्री टी। इसके बेसिकली सेक्शन सिक्स के अंतर्गत क्या बताया जाता है कि किसी भी राज्य की विधानमंडल के अंतर्गत, मतलब उसकी विधानसभा के अंतर्गत बेसिकली जो पिछड़ा वर्ग है उसके पक्ष में, जैसे आपके पास में पंचायत की बात कर लूं, मैं नगर पालिका की बात करूं, स्थानीय निकायों की बात करूं, वहां पे हम संरक्षण दे सकते हैं, आरक्षण दे सकते हैं उन लोगों को जो पिछड़े वर्ग से आते हैं, ठीक है। So are we clear on this? एक पॉइंट तो यहां पे याद रखना है कि सर भारत की संसद में एक बिल आया जिससे स्थानीय निकायों में जो है ओबीसी को कोटा मिलने वाला है, आरक्षण मिलने वाला है जम्मू कश्मीर में, ठीक है सर। एक पॉइंट तो यह क्लियर हो गया। इसके अलावा आपको यह चीज पता होना चाहिए कि आर्टिकल 243, 243 के और 243 ZA यह बेसिकली महत्वपूर्ण आर्टिकल्स हैं जिनको आपको याद रखना है कि सर जो हमारे लोकल बॉडी के स्थानीय निकाय, इन स्थानीय निकायों की तैयारी और संचालन की जो है पावर किसके पास में होती है? स्टेट इलेक्शन कमीशन, राज्य चुनाव आयोग। जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है मित्रों आपके पास में, वह अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के, दो सौ जेड ए के अंतर्गत पंचायत है, नगर पालिका है, उनके मतदाताओं की सूची तैयार करता है, पूरे चुनाव का संचालन करता है, इवन पूरा ध्यान निरीक्षण जो है, अधीक्षण वगैरह है, वो सारा निर्देशन, ये नियंत्रण सब यही करता है। तो राज्य चुनाव आयोग बहुत ही महत्वपूर्ण हुआ और राज्य चुनाव आयुक्त भी बहुत ही महत्वपूर्ण हुआ। तो यहाँ पे जैसे सेंट्रल लेवल पे होता है आपके पास में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, है ना, यह लोकसभा, राज्यसभा और राज्य के जो विधानसभा है उसमें इलेक्शन करवाता है मित्रों। ठीक वैसे ही आपके पास में राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के भी इलेक्शन होते हैं, वो भी चीफ इलेक्शन अपने जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कराता है, भारत का निर्वाचन आयोग। पर याद रखना जो टीयर थ्री लेवल के जैसे शहरी निकाय हैं, स्थानीय निकाय, उसके इलेक्शन कौन कराता है? राज्य चुनाव आयोग कराता है, है ना। अब जो ओबीसी के लिए सपोज हमने जो सीटें आरक्षित की है, है ना, उनकी संख्या एक आयोग द्वारा तय की जाएगी। अभी तक बेसिकली पहले प्रोविजन तय हुआ कि सर हाँ ठीक है, हमने इस इस प्रोविजन के अंतर्गत ये स्पष्ट कर दिया, ये निर्दिष्ट कर दिया कि सर पंचायत और म्युनिसिपैलिटीज में बेसिकली क्या होने वाला है, ओबीसी को रिजर्वेशन होने वाला है। अब यहां पे क्या किया जाएगा, एक आयोग की स्थापना की जाएगी और वो आयोग तय करेगा कि सर किस एरिया में ओबीसी को कितनी सीटें मिलने वाली है। इसके अलावा मैं आपको बेसिकली एक और बहुत ही महत्वपूर्ण खबर दिखाना चाहता हूं आपके पास में। सो यहां पे काफी प्रोटेस्ट हुआ, स्केड्यूल ट्राइब जो गुजर बकरवाल कम्युनिटीज है उनका जम्मू कश्मीर के अंतर्गत क्यों हुआ? क्योंकि सर आपके पास में पहाड़ी करके आपकी एक स्केड्यूल ट्राइब है, है ना, अनुसूचित जनजाति है, है ना, ट्राइब है, उसको स्केड्यूल ट्राइब में जोड़ दिया गया आपके पास में। सो बहुत ही महत्वपूर्ण बेसिकली जो है यहाँ पे जो लोकसभा के अंतर्गत बदलाव किए गए, ट्राइबल मिनिस्टर जो है अर्जुन मुंडा, उन्होंने बेसिकली कहा कि यहाँ पे जो बेनिफिट्स हैं वो जो भी एग्जिस्टिंग एससीज है, एसटी सॉरी एसटीज है यूनियन टेरिटरी के अंतर्गत, उन सभी को मिलने वाला है। तो लोकसभा में बेसिकली ये पास किया गया Jammu Kashmir scheduled tribes amendment bill 2023, और उसके अंतर्गत बेसिकली ये बोला गया था कि सर जो अन्य स्केड्यूल्ड ट्राइब्स है, है ना, जो गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी है, वो फाइट कर रही है कि सर आपने पहाड़ी ट्राइब को भी क्यों स्केड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा दे दिया है। पर याद रखना है यह किया गया है, ठीक है ना। सो पहाड़ी को तो दिया ही दिया गया, इनके अलावा बिल के अंतर्गत गड्ढा, ब्राह्मण और पड्डारी ट्राइब, पहाड़ी और पड्डारी दोनों अलग अलग है, है ना। इसके अलावा कोली कम्युनिटी, इनको भी बेसिकली स्केड्यूल ट्राइब में जोड़ा गया है। तो अब ये सारी अप्रोर हमारे काम की नहीं है, हमारे काम के चार बिंदु है कि सर ऑलरेडी आपके पास में Gujjar Bakarwal community SC ST list में थे, स्केड्यूल ट्राइब लिस्ट में थे। अब क्या किया गया है सर, इन चार ट्राइब्स को भी स्केड्यूल ट्राइब अनुसूचित जनजातियों की सूची के अंतर्गत जोड़ा गया है। ये सीधा प्रश्न आ जाएगा, ये जनजातियां कहां मिलती हैं, है ना, कौन सी इनमें से जो है रिसेंटली एडेड जनजाति है, है ना, हाल ही में समाचारों में रही या सुर्खियों में रही, ठीक है ना, ये जनजाति किस राज्य में पाई जाती है, किस केंद्र शासित प्रदेश में पाई जाती है, तो आप यहाँ पे सही से उत्तर दे पाए, यह चेष्टा रहे। अब हम बात करते हैं जीएस पेपर थ्री के ही पारिस्थितिकी इकोसिस्टम के अंतर्गत। देखिए नेपाल के काठमांडू में हाल ही बेसिकली आईसीआईएमओडी करके एक संस्थान है, international centre for integrated mountain development, है ना, इनके विशेषज्ञों की बेसिकली जो है बैठक होती है। यहाँ पे हाउ हाई माउंटेन एशिया के अंतर्गत जो बेसिकली जो नेचर है आपके पास में, उसका लगातार क्षरण हो रहा है, पतन हो रहा है, और उस क्षरण को, उस पतन को बेसिकली रोकने के लिए तत्काल फाइनेंस की बात की। याद रखना, चाहे आपके पास में राज्य व्यवस्था हो, चाहे आपके पास में प्रकृति का संरक्षण हो, ना ही देश चलेगा, ना ही आपका किसी प्रकार का संरक्षण कर पाएंगे जब तक आपका आधार, अर्थव्यवस्था, अर्थ जो है नहीं मिल पाएगा। अतएव यहाँ पे जो है ज्यादा से ज्यादा क्या बोला गया है कि सर ये जो बायोस्फीयर है, हिंदकुश हिमालय है, ये पूरा का पूरा जो है it is biosphere is on the brink, मतलब कोलैप्स हो सकता है, पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो सकता है, पर्यावरण में क्षरण हो सकता है, डीके हो सकता है। बहुत ही हमें जल्दी से इसके ऊपर काम करना होगा क्योंकि हैबिटेट लॉस बहुत ही ज्यादा देखने को मिल रहा है। अब यहां पे आप देखने की कोशिश करेंगे, जो ये एनिमल दिखाया गया इस एनिमल का नाम है मारखोर। क्या है? मारखोर। ये जो मारखोर एनिमल है वो एक आपके पास में वाइल्ड गोट है, जंगली बकरी होती है मित्रों ये, और ये कहाँ की, केंद्रीय और दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी एशिया के अंतर्गत पाई जाती है, सेंट्रल, मध्य एशिया और आपके पास में साउथ एशिया मतलब दक्षिण एशिया के अंतर्गत देखने को मिलती है आपके पास में। कहाँ पे? काराकोरम में देखने को मिलती है। तो कल की तारीख में अगर प्रश्न आ जाएगा the markhor, है ना, मारखोर गोट कहाँ पे देखने को मिलती है, तो आप क्या लिखेंगे? काराकोरम के हाई हिल्स में देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो इस पे भी कई प्रश्न आए हैं, सीधे सीधे प्रश्न आए हैं, जीव जनजातियां कहां पे मिलती हैं। अब हिंदकुश की बात की जा रही है, हाई माउंटेन की बात की जा रही है। देखिए हिंदकुश है का, यहां से बेसिकली आपके पास में ये चीजें शुरू हो जाती हैं। यह पाकिस्तान, अफगानिस्तान वाला जो एरिया है, ये नेपाल वाला एरिया, ये सारा पूरा का पूरा हिंदकुश वाला ही एरिया कहा जाता है। जो बैक्टीरिया वाला एरिया है, पामीर है, उसके दक्षिण में बेसिकली जो है हिंदकुश शुरू हो जाता है। ये शब्द हिंदकुश क्यों आया आपके पास में? इब्न बतूता करके बेसिकली एक लेखक का नाम सुना होगा आपने, वो क्या कहते थे, उनकी किताबों में बेसिकली वर्णन देखने को मिला कि जो केंद्र, जो सेंट्रल एशिया में तुर्कमेनिस्तान और में बेसिकली इंडिया से कई मजदूर जाते थे, कई लोग ट्रेड करने जाते थे, कई स्लेव्स ले जाए जाते थे, ठीक है ना। अब वो इस एरिया के अंदर की कड़कड़ाटी सर्दी को बेसिकली क्या नहीं कर पाते, सहन नहीं कर पाते। तो जितने भी हिंदूज यहां से, हिंदूज क्यों कहा जाता, इंडस के एरिया के आसपास के लोग, जैसे ही हिंदकुश एरिया में पहुंचते, they will not be able to bear the cold, और सर्दी असह्य होने के कारण उनकी मौत हो जाती थी। तो Hindukush, the killer of the Hinds, समझ में आया? तो इसे हिंदकुश नाम पड़ा इसका। ये एक तो आपको समझ लेना है आपके पास में, ठीक है ना। यहां पे हिंदकुश हिमालय के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पहलू हैं, आपको मैं बताना चाहता हूं कि ये ध्रुव के बाहर, हमारे पोल्स पे सबसे ज्यादा बर्फ है ग्लेशियर से देखने को मिलती है। अगर ध्रुव के बाहर, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव के बाहर कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा पृथ्वी पर अधिकांश बर्फ है तो वो कहां है? हिंदकुश हिमालय में देखने को मिलेगी। इवन जो ये काठमांडू है, नेपाल है, तिब्बत है, they are more और less part of this Hindukush only. और आपको पता रहना चाहिए कि विश्व की एक तिहाई आबादी, वर्ल्ड की वन थर्ड पॉपुलेशन को स्वच्छ जल बेसिकली ये देता है। तो हिंदकुश का महत्व है, बिल्कुल है सर। क्लाइमेट चेंज में हम लोग हिंदकुश को ऑब्जर्व करेंगे, यहाँ पे जब भी वाटर सप्लाई की बात आएगी तब हिंदकुश की बात करेंगे। सो बहुत ही महत्वपूर्ण एरिया है। जैसे आपने अमू दरिया का नाम सुना होगा आपने, है ना, आपने सिंधु नदी का नाम सुना होगा, गंगा ब्रह्मपुत्र का नाम सुना होगा, इरावदी सालविन जो आपके पास में नॉर्थ जो है ईस्टर्न एशिया के अंतर्गत बहती है, साउथ ईस्ट एशिया के अंतर्गत।
नू है, मेकोंग रिवर है, यांग से हैं, येलो आपके पास में जिसको येलो रिवर कह दो या फिर आपके पास में हुआंग हे भी कहते हैं उनको, तारीम है, है ना, तारीम को दयान भी बोला जाता है। तो ये दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण नदियां हैं और ये महत्वपूर्ण नदियां सारे के सारा उद्गम कहां से हो रहा है, इसी हिंदकुश क्षेत्र से हो रहा है। तो दुनिया की एक तिहाई स्वच्छ पानी बेसिकली हिंदकुश से मिल रहा है हमको, है ना। ध्रुवों के बाहर सबसे ज्यादा बर्फ बेसिकली यहाँ पे मिल रहा है और इस एरिया में इकोसिस्टम पारितंत्र अगर जो है उसका कहीं ना कहीं जो आवास विखंडन हो रहा है उनमें it is on the brink of the destruction, तो हमें बहुत ही जल्दी से त्वरित गति से इस पे कार्य कर लेना चाहिए। करना चाहिए नहीं करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। तो मित्रों यहां पे जानकारी लेते हैं कि और क्या-क्या महत्वपूर्ण तत्व हैं दुनिया में। जो है 36 जो है बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स है, उनमें से चार इंपॉर्टेंट बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स आपको यहां पे देखने को मिलने वाले हैं। चार जैव विविधता जो तत्स्थल हैं आपको यहां पे देखने को मिलने वाले हैं। दुनिया में 36 जो है बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स है, है ना, महत्वपूर्ण आपको यहां पे भी देखने को मिलने वाले हैं। भारत में कौन-कौन से हैं कि sir western Himalayas, eastern Himalayas, western Ghat, Andaman and Nicobar. Bharat में भी चार बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं और लगभग भारत का 24% जो है ज्योग्राफिकल एरिया इसके अंतर्गत देखने को मिलेगा आपको। Are we clear on this? अब एक संस्थान जिसने बेसिकली यह बैठक की है नेपाल के काठमांडू में, जिसका नाम है आईसीआई एमओडी, उसकी बात करते हैं कि हिंदकुश हिमालय के लोगों के ऊपर बेसिकली जितने भी नेशंस आते हैं, जितने भी कंट्रीज आते हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, चीन, भारत भी उसमें से एक है, म्यांमार है, नेपाल, पाकिस्तान भी उसमें से है। इन लोगों ने बेसिकली उन्नीस सौ तिरासी को बेसिकली औपचारिक फॉर्मल रूप से जो है इस आईसीआई एमओडी नामक संस्थान की जो है स्थापना की। अब इसका पूरा नाम क्या है sir? International Centre for Integrated Mountain Development. तो जो माउंटेन्स है, जो हिंदकुश है, जो पर्वतीय क्षेत्र है, उसका इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट करने की कोशिश करना है कि ज्ञान का निर्माण करें हम लोग, क्षेत्रीय रणनीति बनाएं हम लोग, निवेश को आकर्षित करें हम लोग, किसी भी प्रकार से आपके पास में पूरे समुदाय साथ में मिलकर के जो भी इस पहाड़ी एरिया में रहते हैं वो इंक्लूसिव वे में क्लाइमेट को रिजिलियंट लेकर के सारी पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करें वहां पे। याद रखेंगे। तो ये क्या है? अंतर सरकारी ज्ञान और शिक्षण केंद्र है, inter governmental knowledge and training centre है आपके पास में। तो मेरे को कुछ पता है, मैं आपको बता रहा हूं, आपको कुछ पता है, आप मुझे बता रहे हैं। अभी इन्होंने पैसे की डिमांड की है। आगे बढ़ते हैं, आपके पास में ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव की बात करते हैं। यह भी एनवायरमेंट से रिलेटेड ही है। जैव विविधता का संकट तो देखो पूरी दुनिया में ही चलने को मिल रहा है। अब उसके लिए वैश्विक प्रतिक्रिया क्या है, मुद्दे की यह बात है। पूछा जाता है जैव विविधता के संरक्षण के लिए हम क्या कर रहे हैं, तो आप ये लिखते हैं कि सर बायोडायवर्सिटी के स्टैंडर्ड्स को बेटर करना है। अब इससे बेसिकली क्या होगा आपके पास में कि सर पारदर्शिता बनी रहेगी कि पहले वहां पे 1000 प्रजातियां थी, आज 800 बची है, आज 700 बची है, आज 600 बची है। तो आप कैसे इस जैव विविधता को बेसिकली संरक्षण दे सकते हैं, उसके लिए एक पहल की गई है, विश्व रिपोर्टिंग पहल, जिस जो जैव विविधता के मानक और स्टैंडर्ड्स के रूप में बहुत ही महत्वपूर्ण और अंतरराष्ट्रीय लेवल पर बेसिकली इसको जाना जाता है।
याद रखना कि जय आपकी ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव क्या है, ये अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र मानक संगठन है, आपके पास में स्टैंडर्ड मेंटेन करने वाला, मानक तय करने वाला एक ऑर्गेनाइजेशन है और यह जलवायु के लिए, है ना, मानवाधिकारों के लिए, भ्रष्टाचारों से संबंधित मुद्दों पर बेसिकली जो है नए नए आकलन करता है और रिपोर्टिंग करता है, ठीक है ना। जवाबदेही तय करता है कि सर बिजनेसेस का क्या रोल है, सरकारों का क्या रोल है, एनजीओ का क्या रोल है। तो इसका सचिवालय कहाँ है आपके पास में? एम्स्टर्डम नेदरलैंड्स के अंतर्गत है। और इस हेडक्वार्टर सचिवालय सेक्रेटेरिएट के अलावा अन्य सात इसके क्षेत्रीय दुनिया में जो रीजनल जो है नेटवर्क भी हैं, कार्यालय ऑफिसेज वहां भी देखने को मिलते हैं। सो पिछला जो स्टैंडर्ड इन्होंने तय किया था जैव विविधता के लिए 2016 में किया था, इसको ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव में 304वां नंबर दिया गया था, ठीक है ना। अब बेसिकली हम लोग क्या है 2024 में नया ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव का मानक स्टैंडर्ड लेके आ रहे हैं और उस स्टैंडर्ड का नाम है जीआरआई 101, है ना। अब यह बेसिकली क्या करेगा, 2016 के इन मानक स्टैंडर्ड्स को बेसिकली विस्थापित करेगा, प्रतिस्थापित करेगा, हटाएगा। और यह स्टैंडर्ड जो हम कब से लागू कर रहे हैं, 2026 से इसको लागू कर रहे हैं। यह मुख्य जानकारी है, ये जानकारी आपको होनी चाहिए, पाठ्यक्रम के अनुरूप है आपके पास में। और जैव विविधता के प्रभावों का, है ना, क्या आपके पास में जो भी बायोडायवर्सिटी के इफेक्ट्स हैं उनमें पारदर्शिता को सुधार करना है हमको, क्योंकि अगर आपको पता होगा कि जैव विविधता के क्या फायदे हैं, क्या नफे हैं, क्या नुकसान है, तभी तो आप उस चीज का बेसिकली संरक्षण करेंगे। the hindu का क्या महत्व है आपको पता है, तभी तो आप ये आठ बजे वाला सेशन देख रहे हैं ना कि भाई प्रीलिम्स में बेसिकली आधे सवाल लगभग जो हैं the hindu से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तौर पे कनेक्ट किए जाते हैं। तो पढ़ो, एनालिसिस को कंटिन्यूस करो। वैसे जब जैव विविधता के बारे में हमें पारदर्शिता बेसिकली होगी, उसके प्रभाव के बारे में, उसके प्रत्यक्ष जो भी चालक हैं समुदायों को लेकर के, है ना, आपके समुदाय नहीं, आपके पास में जो इंडिजीनियस लोग हैं, स्वदेशी लोग हैं वहां के, उन पे भी कई प्रभाव होते हैं उनके। तो जब हमें इन चीजों का पता चलेगा तभी हम बेसिकली उसकी अच्छे से वैल्यू कर पाएंगे, उसकी जानकारी हितधारकों तक, स्टेक होल्डर्स तक पहुंच पाए, जो आपूर्ति श्रृंखला है, जो आपके पास में सप्लाई चेन है, उसको बेहतर तरीके से संचालित किया जा सके। सक्षम बनना है ना हमको, बेहतर बनना है उसके अंतर्गत। अब हम लोग आपके पास में थ्रिप्स पारविस्पनस की बात करते हैं। देखिए हमारा केंद्रीय गृह मंत्रालय, सॉरी केंद्रीय कृषि मंत्रालय जो है, उन्होंने भी राज्यसभा में एक वक्तव्य दिया है और उस वक्तव्य में उन्होंने बताया कि थ्रिप्स पैर, क्या नाम है आपके पास में, थ्रिप्स पर विस्निपस, ठीक है ना, आपके पास में यह एक कीट का नाम है। क्या है, एक कीट की प्रजाति जो कि आक्रामक है, इन्वेजिव है, ठीक है ना। अब ये क्या कर रहा है आपके पास में कि जो भारत में हमारे देसी मिर्च होती है थ्रिप्स, इस थ्रिप्स पर बेसिकली अटैक करता है, इस पे हावी हो चुका है। और यहां पे इस अटैक होने तक बेसिकली क्या कर रहा है, ये टोटली 80% डैमेज कर चुका है। तो भारत में जो देसी मिर्च उगती है ना, उसको बेसिकली ये कीट विनाश कर रहा है। तो कल की तारीख में पूछा जा सकता है आपके पास में व्हाट इज थ्रिप्स, तो थ्रिप्स हमारी जो है देसी मिर्च, देसी मिर्च का नाम है। तो देसी मिर्च थ्रिप्स पर हावी हो गई है आपके पास में, ठीक है।
सो ये याद रखेंगे कि सर ये आपके पास में आक्रामक प्रजाति है। अब पहले से आई कहां से सर? ये इंडोनेशिया में हुआ करती थी। भारत में सबसे पहले 2015 में हमने इसको बेंगलुरु में रिपोर्ट किया था। पहले फूलों पे, पौधों पे, फलों पे बेसिकली वृद्धि कर रही थी। अभी हमको देखने को, और इसमें सबसे बड़ा पता है ये जो कीट है ना, इसको ग्रो करने के लिए, अंडे देने के लिए, प्रजनन के लिए नर की आवश्यकता नहीं है। तो नर के बिना भी बेसिकली जो मादा थ्रिप्स है ये क्या कर पाती है, अंडे दे पाती है आपके पास में, फलों पे, फूलों पे, पत्तियों पे बेसिकली रहती है और यहाँ पे फसल का 80% से ज्यादा नुकसान कर चुकी है आपके पास में, ठीक है ना। तो जाने अनजाने बेसिकली हम बहुत ज्यादा कीटनाशक प्रयोग करते हैं, तो इन कीटनाशकों का कीटों के ऊपर कई बार जो है प्रयोग प्रभाव होता है, ये प्रतिरोधक क्षमता बेसिकली डेवलप करते हैं। जैसे अपन एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस पढ़ते हैं कि ज्यादा एंटीबायोटिक खाने से क्या हुआ, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस पैदा हो गई, और उसके कारण क्या हुआ आपके पास में सुपर बग बन गए आपके पास में, अब वो नॉर्मल एंटीबायोटिक से मर ही नहीं रहे। तो ये जीव भी बेसिकली क्या हो गए, यह और बेसिकली सक्षम हो गए हैं, यह और भी ज्यादा जो है बेहतर हो गए हैं। यह याद रखना है आपके पास में। सॉल्यूशन क्या हो सकता है कि सर हमें बेसिकली जो है आपके पास में कीटों के नियंत्रण के लिए ग्रीष्मकालीन जुताई करनी चाहिए और इंटरक्रॉपिंग पे ध्यान देना चाहिए। खेती को जितना स्वच्छ करें, केमिकल रसायनों का कम प्रयोग करें, है ना, जैविक उर्वरकों का प्रयोग करें और हर चीज का संतुलित प्रयोग, अति सर्वत्र वर्जयते हैं। तो एकीकृत जो कीट प्रबंधन, इंटीग्रेटेड जो है पेस्ट मैनेजमेंट है, उस पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। ऐसी रणनीतियों से इसका सॉल्यूशन हो पाएगा। अदरवाइज सत्तर परसेंट से सौ परसेंट तक देखो आपके पास में जो बेलवम आपने सुना होगा आपके, है ना, पिंक बॉलवर्म, है ना, सौ सत्तर से सौ परसेंट तक बेसिकली जो है यह पूरा का पूरा पंजाब में होने वाले कपास की खेती को खत्म कर दे रहा है, है ना। पंजाब में आपके पास में लार्जेस्ट एरिया जो है आपके पास में पंजाब के अंदर है कैश क्रॉप्स के अंतर्गत, पर उन्हें नष्ट कर रहे हैं ये। तो क्या ये हमारे भारत की अर्थव्यवस्था के लिए खतरा है? बिल्कुल। क्या ये हमारी खाद्य सुरक्षा के लिए खतरा है? बिल्कुल। आपूर्ति श्रृंखला के लिए खतरा है? बिल्कुल। क्या महंगाई की वजह बन सकती है? बिल्कुल सर, राइट। तो इन चीजों पे ध्यान देना है हमें। अब आपके पास में बिम्स्टेक है। बिम्स्टेक आपको पता होगा कि साउथ और साउथ ईस्ट एशिया के अंतर्गत जो सात देश हैं उनका बेसिकली आपके पास में सहयोगात्मक बेसिकली एक कॉपरेशन जो है संगठन है। इनमें बिम्स्टेक के अंदर बेसिकली हमारे जो खेल मंत्री भारत के केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर साहब और जो बीजेपी के विप भी, विप मैंने कल बताया था सचेतक है ना, लोकसभा में ये विप भी है, तो इन्होंने नई दिल्ली में अभी हाल ही में बिम्स्टेक की एक्वेटिक चैंपियनशिप, एक्वेटिक मतलब जो जल में जो खेल होते हैं, वाटर स्पोर्ट जो होता है, उनकी बेसिकली चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस की बेसिकली जो है शुरुआत की है दिल्ली के अंतर्गत ये हुई है आपके पास में दोस्तों। और याद रखना कि बिम्स्टेक एक्वेटिक चैंपियनशिप पहली बार यह आयोजित की जा रही है, अभी तक यह आयोजित नहीं की गई थी। तो इससे क्या होगा, भारत में मजबूत खेल संस्कृति का निर्माण होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण ऐसे नवाचार होने चाहिए भारत के अंतर्गत, ठीक है, दैट्स इट. इसकी घोषणा सबसे पहले 2018 में की गई थी चौथे बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन में, और ये स्पोर्ट जो है पहली बार भारत में करवाया जा रहा है कोविड महामारी के बाद में। अब बात करते हैं हम लोग बिम्स्टेक की। बिम्स्टेक मतलब Bay of Bengal multi sectoral technical economic cooperation. क्या नाम है इसका? बे ऑफ बंगाल, बंगाल की गाड़ी, बोलो बे ऑफ बंगाल, है ना, मल्टी सेक्टोरल, तो आपके पास में इसमें आ गया बे ऑफ बंगाल के अंतर्गत मल्टी सेक्टोरल Technical and economic cooperation. तो यह बिम्स्टेक जो है वो सात सदस्य देश है। कौन कौन से हैं? भारत है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, थाईलैंड है, श्रीलंका है। तो ये सात देश जो हैं दक्षिण दक्षिण पूर्व एशिया के, वो इसमें शामिल है। कब बना? उन्नीस सौ सत्तानवे में, 1997 में ये बना। सचिवालय का है? बांग्लादेश के ढाका के अंतर्गत इसका सचिवालय। कारण कि सर ये जो हमारा रीजन है, ये जो क्षेत्र है, इसके अंतर्गत जो भी संसाधन है, जो भी रिसोर्सेज हैं, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे आपके नेचुरल रिसोर्स हो, आपसी सहयोग से हम लोग बेसिकली कैसे इन संसाधनों का प्रयोग करें, तेजी से हम लोग बेसिकली विकास करें, और जो ग्लोबलाइजेशन है, जो वैश्वीकरण है, उसके नकारात्मक प्रभाव या फिर जो उसके अटैक्स है, उसके हमलों से हम लोग मुकाबला कर पाए। तो ये सारे के सारे देश जो है उन्नीस सौ सत्तानवे, नाइनटीन नाइनटी सेवन में साथ में आए थे। और सार्क जो है, South Asian Association of the Regional Cooperation, SAARC basically जो है विफल हो चुका है, और क्योंकि उसमें पाकिस्तान है आपके पास में, राइट, पाकिस्तान हर चीज में गतिरोध पैदा करता है, तो बिम्स्टेक को बेसिकली लाया गया ताकि जो सहयोग है, जो कॉपरेशन है, जो चाहे तकनीकी हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे सामरिक हो, वो और बेहतर किया जा सके। ये याद रखना है आपको, आपके पाठ्यक्रम में बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं डीप डाइव प्रशिक्षण कार्यक्रम के ऊपर। यहां पे डाइव मतलब कोई समुद्र में डाइव नहीं मारनी है। हमारा जो है नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन है, जो कि ministry of electronics and ministry of the electronics and technology के अंतर्गत बेसिकली देखने को मिलता है। इन्होंने साइबर सुरक्षा से रिलेटेड भारत की एक नई पहल बेसिकली बताई है। इन्होंने एक नया प्रशिक्षण कार्यक्रम बेसिकली शुरू किया है उन अधिकारियों के लिए जो साइबर क्राइम से बेसिकली जो है निपटने का कार्य करते हैं। तो साइबर अपराध से जो भी बेसिकली अधिकारी निपटते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं, उन्हें जागरूकता दी जा रही है। उन्हें और बेसिकली जो है सीआईएसओ के अंतर्गत जैसे मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारी हैं, है ना, मुख्य मतलब चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर जो होते हैं आपके पास में, जो फ्रंट लाइन के आईटी ऑफिसर्स होते हैं, उनकी जो कैपेसिटी बिल्डिंग की जाती है, क्षमताओं का निर्माण किया जा रहा है, ठीक है ना। शुरुआत इसकी 2018 से कर दी गई थी आपके पास में। तो जो भी आपके पास में भागीदार हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, वो सभी लोग इसके साथ में मिलते हैं और यह पीपीपी मोड पे काम करता है। मतलब ये प्रशिक्षण जो है आपके पास में सरकार ही नहीं, सरकार के अलावा प्राइवेट निजी संगठन है, वह भी इसके अंतर्गत जुड़े हुए होते हैं, ठीक है ना। अच्छा, कार्य क्या है आपके पास में कि जो साइबर वर्ल्ड में जो उभरते परिदृश्य के अंदर, जो एमर्जिंग लैंडस्केप में कई खतरा है, तो उसको समझना जरूरी है। क्या इनिशिएटिव है, क्या चैलेंजेस है, क्या चुनौतियां, उनका समाधान क्या हो सकता है, क्या रूपरेखा होगी आपके पास में, क्या दिशा निर्देश फॉलो करने, क्या पॉलिसी होगी हमारी बेसिकली साइबर क्राइम्स को लेकर के। तो साइबर सुरक्षा से रिलेटेड एक आपके पास में जो है प्रॉपर इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग हो पाए, तो जो भी आपके पास में अधिकारीगण हैं, सिक्योरिटी ऑफिसर से, वो अच्छा इनपुट ले पाए और उनको बेसिकली जो है यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा शिक्षित और सक्षम बनाने की चेष्टा की जा रही। प्रश्न है मेरा, कल्याणकारी राज्य का विचार किसमें है? प्रियम्बल के अंदर है, डीपीएसपी के अंतर्गत है, फंडामेंटल राइट में या सेवन शेड्यूल में? कमेंट करके बताएंगे क्वेश्चन नंबर वन के बारे में। क्वेश्चन नंबर टू में साइबर सुरक्षा घटनाओं पर रिपोर्ट पर कानूनी रूप से क्या अनिवार्य है? तो यहां पे यह प्रश्न पूछा जा रहा है। इसके अंतर्गत आप सेवा प्रदाता, डेटा केंद्र और आपके पास में सामूहिक शरीर, व्हाट इज इट, चलिए इनकी यहां पे बात की जा रही है, राइट। अब यहां पे इसका आंसर भी देना और बताना है कि हिमालय एक सिंटैक्सिकल बेल्ट के रूप में है। हिमालय जो कि इंडियन प्लेट और, और यूरेशियन प्लेट के अभिसारी प्लेट गति के कारण बने हुए वलित पर्वत हैं आपके पास, नवीन वलित पर्वत है। ये एक सिंटैक्सिकल बेल्ट में, मतलब इस शेप में, कर्व में, वलय में, ठीक है। तो ये बताएंगे ये कहां से कहां तक बेसिकली इसको माना जाता है। हम ये कहते हैं ना कि सिंटैक्सिकल बेल्ट जो है आपके पास में वेस्टर्न सिंटैक्स बेसिकली इस पर्वत से शुरू होता है, ईस्टर्न सिंटैक्स बेसिकली इस पर्वत पे खत्म होता है। तो भारत में हिमालय का एक्सटेंशन कितना है, विस्तार कितना है, तो हम एक दो पर्वतों का नाम लेते हैं कि यहां से बेसिकली कर्व लेते हुए हिमालय इस पर्वत तक बेसिकली ये हमारे भारत के, ये हमारा पश्चिमतम भाग, ये हमारा पूर्वतम भाग। आप बताएंगे कहां से कहां तक हमारे हिमालयन सिंटैक्सिकल बैंड का बेसिकली एक्सटेंशन देखने को मिलता है। दो पर्वत हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। कमेंट कीजिएगा, समरी डाउनलोड कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा and don't forget to give your feedback. आपका फीडबैक बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपका मात्र एक मिनट लगेगा, पर इससे यूट्यूब को और कम्युनिटी को एक मैसेज जाता है कि ये वीडियो रेलेवेंट है और ये वीडियो अन्य जो हितधारक हैं उन तक भी सही समय पे पहुंचा पाएगा यूट्यूब। थैंक यू, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली, God bless you all. I will see you tomorrow at 8 AM again. Until then keep revising.